असलाम अलेकूम हलो दोस्तों मैं जुलेखारफाद जुलेखासकिचन.com से अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बराबर में पेल आइकन उसे भी क्लिक करें और रोटिफिकेशन पर ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देख जिसका नाम है चिकन हाका नूडल्स वैसे मैं तो इसे चिकन हाका नूडल्स ही कहती हूँ आप चाहें तो इसे चिकन चामीन भी कह सकते हैं वैसे मैंने कुछ इसी तरीकी से इंडो चाइनीज रेसिपीज मेरे चैनल पर अपलोड किये आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्र जब एक उबाल आ जाता है ये पानी में तो एक हाका नूडल्स का पैकेट दाल दीजिए आप चाहें तो पीसस करके डाल सकते हैं मैं ऐसे ही डाल रही हूँ कुछ मिंटों के लिए इसे पकने दीजिए करम पानी के अंदर बार बार चलाते रहें और जब ये जो नूडल्स है पक जाए अच्छे से एक पार एक तोड़ कर देख लीजिए पाच्छी मिनिट में तो हो जाएंगे जब आप देखें के पक चुके हैं तो चूला बंद कर दीजिए और ऐसे छनी में नितार लीजिए अब ये गर्मा गरम नूडल्स को थंडे पानी के अंदर कुछ सेकेंड्स के लिए इस तरीके से रखें और अच्छे से इसे नितार लें अब क्विकली इसे एक प्लेट में दाल दे नितारने के बाद इस तरीके से और एक से दो टेबल स्पून जितना तेल दाल दीजिए इसके ऊपर और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए ऐसा करने से जो हमारे नूडल्स है न वो एकदम सौगी नहीं होंगे एक दुसरे में चिपकेंगे और अच्छे खुले खुले बनेंगे नूडल्स को साइपर रख दीजिए एक प्याली के अंदर दो अंडे दाली है म या फिर तेल दाली है मैं असली घी डाल रहे हूं नीडियम अच पर चूला कर दिया है मैंने और जब अच्छा गरम हो गया तो यहां यह जो अंडे फीट के रखेते यह डाल दीजिए और इसे कंटिन्यू इस तरीके से मिक्स करते जाए तो क्या होगा स्क्रमले बन तो तीन चोटे चाय के चमच बारे कटा हुआ लसन डाल दीजिए और इसे आधे से एक मिनिट तक के लिए मीडियम अच पर फ्राइ करें जब एक मिनिट हो जाए तो यहां मैं चिकन बोलनेस ली हूं 200 ग्राम है इसे मैंने छुटे छुटे चुटे पीस किया आप चाहे तो चिकन गल नहीं जाती है तो हाitis था फ़ेज़न आप तरीके से बार-बार चलाते रहेंगे तो यह तो चिकन पांचाद मिनिट में हो जाएगी जब तक चिकन हो रही है, मैं आपको बता देती हूँ, मैंने कुछ सबजें काट लिये, यहाँ पीली, हरी और लाल सिमला मिर्ज है, वो सारी मैंने वनफोथ वनफोथ लंबी-लंबी करके काटी है, थोड़ी सी छोटी सी मैंने यह जो गाजर है, उसे ऐसी लंबी-लंबी काटी हुए, और पानी कुरी तरीके से सूप चुका है, तेल अच्छे से छूट चुका है, और आप देख सकते हैं, कि चिकन भी मैंने देख ली, चेक कर ली, हो चुकी है, गल गई है, तो अब मैं दाल देती हूँ, सफेद प्यास जो मैंने मोटी-मोटी काट के रखी थी वो, औ और उसे में मीडियम आज पर 5-10 सेकेंड के लिए ही फ्राइ कर रहे हूँ, जब 10 सेकेंड हो जाए, तो बाकी की जो सबसियां है, वो भी सारी डाल दीजिए, हल्कासा मैं थोड़ा तेल जादा दाल रहे हूँ, आपने नहीं दालना है, तो वो ऑप्शनल था, ये सबसियों को दाल कर भी मिक्स कीजिए और तकरीबन 20 सेकेंड कखी फ्राइ कीजिए, उससे ज़्यादा मत कीजिए क्योंकि कच्छी पकी अच्छी लगती है, हाका नूडल्स के अंदर, जब 20 सेकेंड हो जाए, तो यहां साइड पर नूडल्स पके हुए, वो सारे डाल दीजिए, नम करके वो दाल दीजिए, दो या तीन चोड़ी चाय का चममच सिर्का दालिए, एक चोड़ी चाय का चममच विनेगर दाल दीजिए और थोड़ी सी स्प्रिंग ओनियंस दाल कर बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, टॉस कीजिए, समझे ना, एक से दो मिनेट तक मीडियम क्योंकि मेरा सर का जो है, वो डार्क है, आपका लाइट हो तो आप तीम भी दाल सकते हैं, आप खटास भी और जादा दाल सकते हैं विनेगर की, चलिए, दो मिनिट हो चुकी है, टॉस के मैं चूला कर देती हूँ, बंद और गर्म मेरे हाकानुनर्स का ये या चिकन चामन क अगर अगर आप मेरे रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमें स्क्राइब करने के लिए ये देखें कैसे बढ़िया से एक तम खुले खुले से बने हैं और सबस्यां क्या खुबसूरत लग रहे हैं एक तम ओवर कुक्ट भी नहीं और अंड़ कुक्ट भी नहीं है और चिकन औ और अंडे का भी जो फ्लेवर है बढ़िया सारा है मजेदार से सर्फ कीजिए और कर्मा करम खाएं तो ये थी आज की रसिपी अगर आप मेरी रसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमें सेक्शन में ज़रूर शेय कीजिएगा मुझे आपकी कमेंस पढ़ने बहुत अच्छे लगत झाल